नमस्कार। अभी ज़्यादा से ज़्यादा लोग एंजाइटी में फंसे हुए हैं। बार बार फ़ोन कॉल्स आते हैं कि घबराहट होती है, पता नहीं छींक आती है तो डर लगता है। अगर कहीं सब्ज़ी भी लाने चले गए तो लगता है कि अरे बार बार हाथ धोना और लगना कि पता नहीं सब्ज़ी की वजह से कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो जाएगा, मैंने किसी को छू तो नहीं दिया। तो इतना इनसिक्योर फील करते हैं और इतना बेचैन हो जाते हैं, डरे हो जाते हैं, बार बार फ़ोन करके पूछते हैं, बस मेरे को कोरोना का लक्षण तो नहीं है, या बच्चे को देख के कहते हैं कि ये इसने छींका या कहीं से तो नहीं हो गया। मम्मी पापा उसके अगर बुज़ुर्ग हैं तो डर लगता है कि आप बाहर मत निकलिए, आप किसी से मिल लिए हैं क्या, देखिए ऐसा ना हो कि आपको कोरोना के सिम्टम आ जाए। तो ठीक है, जब हम अकेले होते हैं, किसी से मिलते नहीं हैं, अभी lockdown में है तो अकेलापन तो होता ही है, स्वाभाविक सी बात है कि असर आर्थिक और बहुत भी बहुत सारी चीज़ों का पड़ रहा है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि हम खुद को इतना डरा दें कि मानसिक बीमार पड़ जाए। अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने एक रूटीन में रहें, सुबह उठना, एक्सरसाइज करना, अगर आपके पास थोड़ा भी जगह है तो आप टहल लीजिए, खान पान पे ध्यान दीजिए और हमेशा नकारात्मक चीज़ें मत सुनिए। और टीवी पर तो ठीक है, बहुत सारे न्यूज़ आते हैं, उसके साथ साथ बहुत सारे चैनल हैं जिसमें आप एंजॉय कर सकते हैं बच्चों के साथ बैठ के, और हमेशा निगेटिव ही ना सोचें। बहुत से लोग भी कोरोना के मरीज़ जो हैं वो ठीक होके आ रहे हैं, इसको सोचें और अपने परिवार के साथ बैठ के थोड़ा हँसी मजाक भी कर लें, खाने में अपनी पत्नी के साथ, या पत्नी बहुत तरह तरह के खाने बना सकती हैं, बच्चे का जो असाइनमेंट मिला है उनके साथ उनको सहयोग करें और बाकी समय में बच्चों के साथ अच्छी कहानियाँ की किताबें उन्हें पढ़ने की आदत डालें, कुछ स्टोरी खुद बताएं। अगर घर में जगह हो तो आप बच्चों के साथ बैठ के थोड़ा टहलें, थोड़ी बगीचे में फूल में पानी डालें, एक पॉजिटिविटी आएगी आपके अंदर, एक एनर्जी आएगा। लेकिन बार बार नकारात्मक सोच, डर, भय को जितना अपने ऊपर भारी डालेंगे वो भय आपके मेंटल health को और भी ख़राब करेगा। हो सकता है बहुत सी बीमारियां हों, हो सकता है कि आप कोरोना से परेशान जितना नहीं होंगे उससे ज़्यादा आपके अंदर में मानसिक परेशानी आ जाएगी। आपको हो सकता है कि शारीरिक बीमारी, बीपी का बढ़ जाना या शुगर का बढ़ जाना, ये हो जाए, तो क्यों तनाव लेना है? एक्सेप्ट करना है कि इस पीरियड में हमें अपने आप को lockdown करके जितना सुरक्षित है, जब बाहर जा ही नहीं रहे तो डर किस बात का है। और जब एक पॉजिटिविटी आएगी अंदर में, स्ट्रेंथ आएगा और रूटीन लाइफ हमारा, घबराहट हो रही है, नींद नहीं आती है, पता नहीं देखिए ना मेरे ये लक्षण है, खांसी हो गई है, मेरे बच्चे को छींक आ रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कोरोना के लक्षण है। या कभी-कभी कोई फ़ोन करेगा मेरी आंखें लाल हो रही हैं, हमने पढ़ा था व्हाट्सएप पे आ, कि ये भी एक लक्षण है, अभी नया चीज़ आ रहा है कि देखिए ना उसको कोई सिम्टम नहीं था, उसको कोरोना पॉजिटिव आ गया। तो इस तरह के डर और मतलब जो है वो धीरे-धीरे उनकी एंजाइटी में बढ़ता जा रहा है। तो और जब स्तर इसका बढ़ जाएगा तो स्वाभाविक सी बात है कि इंसान डिप्रेशन में आ जाएगा। आ, सबसे पहले चीज़ है कि इस एंजाइटी को हमें अपने ऊपर भारी नहीं पड़ने देना है, क्योंकि ये जब भारी पड़ेगा तो हमारा लाइफ स्टाइल ख़राब हो जाएगा, हमारी सोच ख़राब। हाँ, ये स्वाभाविक सी बात है कि जब हम lockdown में हैं, बाहर नहीं निकल रहे हैं, लोगों से नहीं मिल रहे हैं, तो थोड़ा अकेलापन होता है और थोड़ा ज़्यादा सोचते हैं, और ज़्यादा में भी हम सिर्फ नकारात्मक ही सोचते हैं, और जब ज़्यादा नकारात्मक सोचते हैं तो हमारे दिमाग पर उसका बहुत ही नेगेटिव असर होता है, रूटीन लाइफ ख़राब हो जाता है और नींद भी अच्छी नहीं आती है और भूख भी मर जाती है। तो क्यों नहीं हम ये पॉजिटिव सोचें कि ये कुछ दिनों का है, और सबसे अच्छा अपने को सेफ रखने का उपाय है कि हम अपने को lockdown में रखें। अगर हम बाहर जा ही नहीं रहे हैं, किसी से मिल नहीं रहे हैं, तो डरना क्यों। और जो आपका रूटीन है, अपने बच्चों के साथ बैठें, घर का काम करें, हर दिन एक्सरसाइज करें, चाहे आ, कोई भी काम हो आपका रूटीन पे हो। रात को अगर सो रहे हो तो हमेशा मोबाइल और लैपटॉप का इस्तेमाल ना करके एक घंटे पहले हटा दें, अच्छी नींद आएगी। बच्चों के साथ एक पॉजिटिव पॉजिटिव बात करें, हमेशा डरावने बात ना करें कि क्या हो जाएगा, देखो ये हो रहा है वो, इससे क्या होगा कि छोटे-छोटे बच्चे जो घर में वो भी डर जाएंगे, और इस उम्र में डर जाएंगे तो आप सोच सकते हैं कि पूरी ज़िंदगी एक डर में जिएंगे कोरोना फोबिया के साथ-साथ। महिलाओं को भी कहेंगे कि अच्छा अच्छा खाना बनाइए, अपने को व्यस्त रहिए, सोशल डिस्टेंसिंग भी नहीं है, आप बात कर सकते हैं अपने दोस्तों से, हंसी मजाक कर सकते हैं, चुटकुला भेज सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो एक पॉजिटिविटी लाना होगा, रूटीन को ठीक करना होगा, अच्छी नींद तभी आएगी, और अच्छी नींद आएगी तो सुबह एकदम तरोताज़ा रहेंगे। और ये कुछ दिनों की बात है, अपने को एक्सेप्ट कीजिए कि नहीं आ, ये प्रॉब्लम कोई परमानेंट नहीं है, आ, और इस वैश्विक महामारी पे विजय प्राप्त करना है तो हमें अपने आप को lockdown करना है और पॉजिटिव सोचना है। और पॉजिटिव में हमेशा आप डर को बिल्कुल अपने पास ना रहने दें और एंजाइटी को बाय करें और लाइफ को आ, हम ज़िंदा रहेंगे तो ज़िंदगी में बहुत कुछ कर लेंगे।